तो आज किस वीडियो में अपरेटर ओवर्लोडिंग को देखेंगे तो ऑपरेटर ओवर्लोडिंग हमार पास क्या होती है हम सबसे पहले यह देख लेते हैं तो एक इस स्कोप के अंदर आप एक उपरेटर की मल्टिपल डेफिनेशन दे सकते हैं कुछ डेफिनेशन जो हैं वो आपके पास प्री डिफाइन होती है जो के सी प्लस प्लस की जो आप हैटर फाइल्स इंक्लूड करते हैं उनके अंदर मौजूद होती है जब आप अपना कोई ऑपरेटर को यूज करते हुए तो यह ऑपरेटर ओवर्लोडिंग हो जाएगी जिस तरह से हमने फंक्षन एक ही नेम के एक से ज़्यादा फंक्षण बनाये थे इसी तरह एक ही ऑपरेटर की एक से जद़दा डेफिनेशन हम देंगे और जो definition suit कर रही होगी function call को या operator call को तो वो वाली definition उसकी call हो जाएगी जब हम main function में उसको use करेंगे You can redefine or overload most of the built-in operators available in C++ तो तक्रीबन ज्यादा दर operators जो C++ के अंदर आप use करते हैं आप उन तमाम को overload कर सकते हैं जिनको नहीं overload कर सकते हैं वो मैं आपको next slide में बताऊंगा It is a type of polymorphism in which an operator is overloaded to give a user-defined meaning to it तो यह polymorphism की एक type है जिस तरह के function overloading और operator overloading यह तमाम चीज़ें polymorphism के अंदर आती हैं और polymorphism क्या होती है यह हम आगे चलके पढ़ेंगे भी उप के अंदर तो यह polymorphism की एक type है जिसके अंदर आप operator को एक से ज़्यादा definition देते हैं विच operators cannot be overloaded Almost any operator can be overloaded in C++ However there are few operators which cannot be overloaded यहां पर चंद दो एक operators हैं जो के overload नहीं किये जा सकते operators that are not overloaded are as follows scope resolution operator जो है आप इसको overload नहीं कर सकते size of का जो मेरबस operator है उसको आप overload नहीं कर सकते member selector operator यानि यह जो dot operator है इसको आप overload नहीं कर सकते member pointer selector जो आपके पास operator है steric इसको भी आप overload नहीं कर सकते और ternary operator जो if or else condition के साथ हमने पढ़ा था उसको भी आप overload नहीं कर सकते इसके लावा ये hash और double hash का जो operator है यानि comment वगरा वाले इनको भी आप overload नहीं कर सकते तो अब मैं आपको binary operator overloading में plus minus multiplication और division overload करके दिखाऊंगा आज की वीडियो के अंदर तो यहाँ पर मेरे पास वही box की class है जो हम शुरू से जिसकी example देखते वे आ रहे हैं इसके अंदर तीन मेरे पास data members है height, length, width और constructor और parameterized constructor भी है हमारे पास और फिर मेरे पास set और get values के function भी है और display का एक function था अब मैंने इसके अंदर चार operators जो है वो overload की हैं तो अब जो है इसमें मैं आपको इसका syntax दिखा देता हूं यह return करेगा मेरे पस box का एक object और उसके बाद यहाँ पर इसकी return type box का object return करने के विएसे मैं इसकी return type box रखूंगा और फिर इसके बाद यहाँ पर आप function जिस तरह लिखते हैं उस तरह function के name की जगा आपने operator का keyword लिखना है और 7 वो operator देना है जो आपने overload करना है और उसके बाद parameters के अंदर आपने जो right hand side वाली value है वो आपने लिखनी है तो यह call किस तरह से होता है एक object के जरीए आप इसको call करेंगे तो जिस pointer जिस object को point कर रहा होगा वो मेरे पास left hand side पर होगा जिस तरह यहाँ पे लिखा हुए this उसके बाद यह operator प्लस और obj जो right hand side वाला है वो इसको ऐसा parameter पास होगा और यह मुझे return कर देगा कोई ना कोई object लेकिन आप इसको call किस तरह से कर सकते हैं आप एक object ब लिखें और आप लिखें obj2 plus obj3 आप इसको इस तरह call करेंगे जिससे readability में इजाफा हो रहा है अगर आप कोई function मनाते add का तो वो आप इस तरह से call करते फिर obj1.add obj2 और इसको फिर आप obj3 में add करवाते तो इससे readability में कोई issue तो नहीं है लेकिन अगर कोई complex हमारे पास mathematical equations आजाएं तो फिर आपको इस तरह function लिखते हुए मुश्किल होगी तो इसलिए हम यह operator overload कर लेते हैं ताकि हम easily इसको जिस तरह बागी data types के लिए जो built-in data types हैं यानि integer float double के लिए हम इसको लिखते हैं उस तरह ही हम अपनी user defined data types को भी add और subtract कर सके और इन पर operations perform क तो अब यह मैंने यहां पर चारों operators की जो है वो prototypes लिख दी है class के अंदर और आप मैंने को define करता हूं और आपको दिखाता हूं तो मैं यह definition में आ गया हूं यहां पर मैंने return type लिखी जो के box ही है उसके बाद class का name scope resolution operator function के name की जगा मैं operator का keyword और साथ operator का नाम लिखेंगे तो operator operator plus लिखा मैंने उसके बाद यहां पर right hand side value value लिखी है जो कि एक object होगा जो इसको pass होगा फिर मैं इसके अंदर जाके temporary object बनाता हूं उसकी height के अंदर दोनों की heights add करता हूं length के अंदर दोनों की lengths add करता हूं और width के अंदर दोनों की widths add करके उसको return कर देता हूं इसी तरह minus मे इनको minus करके store करवा देता हूं multiplication में इनको multiply करके store कराता हूं और division में इनको divide करके store करवा देता हूं तो अब जो left hand side पर आपके पास object होगा उससे ये function call होगा और जो right hand side वाल object होता है वो इसको as a parameter pass होता है मैं यहाँ पर main function में आता हूं मैंने दो objects बनाए हैं उनको कुछ values दी हैं और एक तीसरा object बनाके इन दोनों का sum उसके अंदर store करवाया है मैं इसको run करता हूं तो यह देखेंगे मेरे पास 14.5 plus 15.5 30 हो गया और यह दोनों add होके 42.86 हो गया और यह दोनों add होके 116 हो गया इस width में minus 8.94 width में 54.8 मेरे पास store हो गया इसी तरह multiplication और division के लिए मैं आपको करके दिखा देता हूं यह multiply होके मेरे पास values आ चुकी है और इनको आप verify कर सकते हैं इन values के साथ जो के मैंने इन दोनों objects के अंदर store करवाई हैं और यहाँ पर divide करने के बाद भी कोई error नहीं आया और यह दोनों divide होके मेरे पस answer आ गया इनकी values का तो इस तरह से आप operators को overload कर सकते हैं मैं आपको next वीडियो में assignment operator overload करना सिखाऊंगा और उसके बाद कुछ unary operators हम देखेंगे कि उनको किस तरह से overload कर सकते हैं तो मिलते हैं आप से next वीडियो में तब तक के लिए लिए लाफिस